Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, हम लोग UPPSC 2020 की geography मेंस के क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। तो देख लेते हैं आज के इस वीडियो में हम लोग किस प्रश्न को डिस्कस यहाँ पे करने वाले हैं। तो आज का क्वेश्चन है यहाँ पे, examine recent trends of international migration. International migration की जो हमारी रिसेंट ट्रेंड्स हैं, ठीक है, अभी अभिनव प्रवृत्तियाँ हैं, उसकी समीक्षा करने को बोल रहा है। समीक्षा का मतलब यहाँ पे है कि आपको डेटा फैक्ट आपको यहाँ पे पुटअप करना है और उसको बताना है कि रिसेंट ट्रेंड्स क्या हैं इंटरनेशनल migration का, ठीक है। तो I hope यहाँ पे क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों, इसको इंटर, इंट्रोडक्शन पार्ट में आप इंटरनेशनल जो migration है उसको आप डिफाइन करोगे कि होती क्या है। तो इंटरनेशनल migration का मतलब है कि कोई भी बंदा एक कंट्री से जिसकी नेशनैलिटी है, सिटीजन है, वो दूसरे कंट्री में जाके शिफ्ट करता है, ठीक है। मान लो ए हमारी कंट्री है, यहाँ से निकल के बी कंट्री में जाते हैं, उसकी नेशनैलिटी या रेसिडेंस है, जनरली नेशनैलिटी नहीं बोल सकते, रेसिडेंस है, उसकी यदि चेंजेस होती है, या तो टेम्परेरी के लिए मतलब छः महीने के लिए भी हो सकती है या हमेशा के लिए वहाँ पे सिटीजनशिप हासिल कर रहा है, दोनों ही केस में इसको बोलेंगे इंटरनेशनल migration. तो इंटरनेशनल migration का क्या मतलब है? Change of residence of people from one country to another, either temporarily या परमानेंटली, दोनों ही केस में हम बोलेंगे इंटरनेशनल migration. और migration ऐसा नहीं है, इंटरनेशनल migration तो अभी का कॉन्सेप्ट है, जैसे हमारी स्टेट का जब बाउंड्री फिक्स हो गया, अदरवाइज migration जो हमारी है बेटर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी के लिए, लाइवलीहुड के लिए हमेशा से ही हमारी migration होती रही है, ठीक है। तो ये हमारे आप इंट्रोडक्शन पार्ट में लिख सकते हैं। इसके अलावा आप बता सकते हो यहाँ पे ग्लोबल वर्ल्ड migration रिपोर्ट 2020 की बात करें तो 2019 में 3.6% जो टोटल ग्लोबल की पॉपुलेशन है वो हमारी माइग्रेट की थी, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे देख सकते हो कि डेटा यहाँ पे 3.6% ग्लोबल पॉपुलेशन की यहाँ पे migration हुई है 2019 में। 2017 में इंटरनेशनल जो migration हुई थी उसका 0.2% ज़्यादा है, यानी 2017 में 3.4% ग्लोबल पॉपुलेशन माइग्रेट की थी 2017 में, 2019 में 3.6 है। यानी कि इंटरनेशनल migration का जो ट्रेंड्स है वो हमारी बढ़ रहे हैं, ना कि घट रहे हैं। ये हमारी आप इंट्रोडक्शन पार्ट में भी यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आपसे पूछा है कि एग्जामिन recent ट्रेंड्स आपसे पूछा है कि अभी का ट्रेंड्स क्या है। तो सबसे पहले तो ये भी आप डेटा पुट कर सकते हो कि इंटरनेशनल जो migration है वो हमारी बढ़ रहे हैं, यही डेटा सेम आप पुटअप कर सकते हो जो हमारी वर्ल्ड migration जो रिपोर्ट है उसकी। इसके अलावा जो हमारी ट्रेंड्स आप देखोगे तो 2017 की बात करोगे तो यूएसए क्या है, सबसे लार्जर रेसिपिएंट है किसकी, इमिग्रेशन की। सबसे ज़्यादा जो आ, आ, बंदे हैं वो यूएसए में ज़्यादा जाके सेटल हो रहे हैं, माइग्रेट हो रहे हैं। इसके बाद सेकंड नंबर हमारे सऊदी अरेबिया का आता है, जर्मनी का आता है, फिर रसिया का आता है, फिर यूके का आता है। तो ये हमारी पहला ट्रेंड्स क्या है, यूएसए में सबसे ज़्यादा लोग जा रहे हैं, इसके बाद सऊदी अरेबिया में जा रहे हैं। 2017 में ही सबसे ज़्यादा जो सोर्स है, यानी कहाँ से बंदे सबसे ज़्यादा माइग्रेट कर रहे हैं, तो इंडिया से सबसे ज़्यादा migration हो रही है, लगभग 17 मिलियन के आसपास पीपल सबसे ज़्यादा इंडिया से माइग्रेट कर रहे हैं। इसके बाद सेकंड नंबर मैक्सिको का आता है, फिर थर्ड हमारे रसिया का आता है, फोर्थ हमारी चाइना का आता है। तो यहाँ से लोग माइग्रेट कर रहे हैं, ये हमारी दूसरा ट्रेंड्स है। इसके अलावा जो हमारे ट्रेंड्स पता चल रहे हैं वो हमारे यहाँ बोल रहे हैं कि एशिया और यूरोप दोनों ही रीजन हमारे क्या है, सोर्स भी है migration का और डेस्टिनेशन भी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप बोल सकते हो कि यूरोप में, एशिया में बोल सकते हो सऊदी अरेबिया में सबसे ज़्यादा लोग जाते हैं, इसके अलावा इंडिया से सोर्सेस हैं। तो यूरोप और एशिया दोनों ही यहाँ पे सोर्स और डेस्टिनेशन दोनों के लिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा टॉप रीजन है। क्योंकि यूरोप में आप देखोगे जर्मनी में सबसे ज़्यादा लोग जाते हैं, इसके बाद यूके भी हमारा हो जाएगा, रसिया भी हो जाएगा, सऊदी अरेबिया भी हो जाएगा, और सोर्स रीजन हमारा इंडिया तो है ही। तो एशिया यूरोप टॉप रीजन है सोर्स और डेस्टिनेशन ऑफ इंटरनेशनल migration का, ये भी हमारे एक ट्रेंड्स देखने को मिलता है। इसके बाद यहाँ पे जो 40 परसेंट ऑफ इंटरनेशनल जो माइग्रेंट्स है, ठीक है, यहाँ पे माइग्रेंट्स होगा, माइग्रेंट्स है वो हमारी क्या है, फीमेल है, यानी कि लगभग में इक्वल ही यहाँ पे माइग्रेट हो रही है, दो परसेंट थोड़ा सा कम हो रही है इंटरनेशनल migration में, फीमेल की migration 48 परसेंट है। और टोटल इंटरनेशनल migration का माइग्रेंट्स का 70 परसेंट आप देखोगे तो हमारी वर्कर हैं, यानी बेटर जॉब के लिए जा रहे हैं, 70 परसेंट लोग जॉब के लिए, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी के लिए जा रहे हैं। इसके अलावा आप देखोगे तो 10 परसेंट जो इंटरनेशनल माइग्रेंट्स हैं वो रिफ्यूजी हैं। रिफ्यूजी मतलब वो परसिक्यूट हो चुके हैं आर्म कन्फ्लिक्ट या सिविल वार से, जैसे सीरिया हो गया, अफगानिस्तान हो गया, ठीक है, इन सब यहाँ से लोग हमारे रोहिंग्या हो गया, ये हमारी 10 परसेंट इंटरनेशनल migration हमारे क्या है, रिफ्यूजी है। तो ये भी हमारी एक ट्रेंड्स देखने को मिल रहा है। और ट्रेंड्स क्या देखने को मिल रहा है, स्टूडेंट माइग्रेट करते हैं डेवलपिंग कंट्री से डेवलप्ड कंट्री की ओर, जैसे इंडिया से ऑस्ट्रेलिया में जाते हैं या इंडिया से यूके में पढ़ने के लिए जाते हैं, यूरोप में जाते हैं, जर्मनी में जाते हैं, अमेरिका में जाते हैं। तो यहाँ पे डेवलपिंग कंट्री से डेवलप्ड कंट्री के बीच में स्टूडेंट का migration होता है। इसके अलावा इंडिया और यूएस दोनों ही largest number of illegal immigrants का रेसिपिएंट हैं। इंडिया में भी इलीगल इमिग्रेंट का सोर्स है, सॉरी डेस्टिनेशन है, यूएसए भी हमारा डेस्टिनेशन है। इसके अलावा आप देख सकते हो वर्ल्ड migration रिपोर्ट जो बोलती है वो बोलती है 3.3 मिलियन माइग्रेंट्स जो साउथ एशिया में हुए थे 2018 में, ये हमारी क्लाइमेटिक थ्रेट्स के चलते हुए थे। यानी कि अभी नया जो ट्रेंड्स आ रहा है क्लाइमेट क्लाइमेट चेंज होने के चलते वहाँ पे जो थ्रेट्स जनरेट हो रही है, जो हमारी वहाँ पे आ, बोल सकते हो कि जो प्रॉब्लम जनरेट हो रहे हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से, उसके चलते migration हमारी बढ़ रहे हैं। 2018 में हमारा 3.3 मिलियन माइग्रेट साउथ एशिया से हुए थे क्लाइमेट चेंज की वजह से। तो ये सारी जो ट्रेंड्स हैं, डेटा है, और यही आपको एग्जामिन करने के बोला था कि इंटरनेशनल migration के recent trends क्या है, आप एग्जामिन करें। तो डेटा फैक्ट्स के तहत हम लोग यहाँ पे एग्जामिन किए। तो आज के लिए बस नहीं दोस्तों, I hope यहाँ पे जो हम लोग डिस्कस किए हैं आपको पसंद आए होंगे। कोई पॉइंट यहाँ पे यदि छूट गया हो या आप उसको यहाँ पे गलत दे दिया गया हो तो आप प्लीज़ कमेंट करके आप उसको अपने थॉट को शेयर कीजिए। तो thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.